कोरोना का जो साइड इफेक्ट है स्वास्त को तो नुकसान हो जी रहा है जो भी हमने आपको बताया लेकिन एकनोमी के उपर कितना बड़ा नुकसान हो रहा है ये इस रिपोर्ट के जर्गे आप समझ सकते हैं और रिपोर्ट में कहा गया है कि बैंकों के NPA को लेकर बड़ी चेताबली दी गई है यानि जो बैड लोन होते हैं वैसे लोन जो डूबने का खत्रा होता है उसको लेकर कड़ी चेताबली दी गई है अर्बियाई ने कहा है कि कोरोना संकट के चलते NPA में भारी बढ़ोतरी हो सकती है यानि बैड लोन में भारी बढ़ोतरी हो सकती है सासी आरबियाई ने ये भी का कि एकनोमी के पट्री पर लोटने में अभी लंबा वक्त लगेगा क्या है पूरी खबर डीटेल में बताने के लिए हमारे संबाधाता ब्रजेश कुमार मिश्रा हमारे साथ जोड़ रहे हैं सबस्क्राइब बात यह जो अर्बेक एन्वल लेपोर्ट में कही गई है कि 2008 के संकट के मुकाबली जो मौजुदा संकट है कोरोना का संकट यह काफी घाता है 2008 की जो दिक्टत थी वो financial issues को लेकर दिक्टत थी लेकिन यहां सेहत से जुड़ा मामला था और मामला है और इस वज़े से economy को पटरी पर लोटने में काफी लंबा वक्त लग सकता है और खोड़ी बहुत जो recovery अगर दिखेगी भी वो system में नकदी बढ़ेने की वज़े से दिखेगी लेकिन जब तक कोई पक्का इस बीमारी का इलाज नहीं आ जाता तो दुनिया भर की अर्थ में वस्ता के लिए इसका जो खत्रा है वो बरकरार रहेगा भारतिय बैंकों के बारे में एक जो एहम observation एल्जर बैंक का यह है कि जो NPA है बैंकों का यहने डूबा हुआ कर्ज है वो करीब डीड बुनाथ के बढ़ सकता है सामानने सेती में अगले साल मार्च तक और जो दिखकत ज़्यादा हुई तो यह पौने दो बुना तक भी ज़ा सकता है और इसलिए सारे बैंकों को और सरकार को भी यह कहा जा रहा है कि आप बैंकों में जो और ज्यादा पूंजी बढ़ाएं अगर निजी बैंक है तो भी पूंजी बढ़ाएं तो भी पूंजी बढ़ाएं और यह भी बात कही है कि जो कंजम्चन है उसको जो उपभोग है वो ब पुरा मदद मिलेगी और साथी यही कराया की जो कोरोना से नुक्सान हुआ इसका अंदाजा भी लगा पना काठिन है तो यह कुछ एहम जो है अब्जर्वेशन है रिजर बैंक की एनुल इपोर्ड में तो इसको लिकरके जो है सरकार को यह भी हिदायत है कि जो टेक्स कोई व लास्ते हैं उनका इस्केमाल करके किस तरह से सरकार को टेक्स काम देनी बढ़ाने पर फूकुस करना चाहिए यह डीटेल में और आसान भाशाम में प्रजेश ने आपको बताया कि आर्वियाई की रिपोर्ट में बड़ी बातें क्या कही गई गई है तो तो बड़ी बातें आर्वियाई की सलाना रिपोर्ट में बहुत शुक्रिया आप रिजेश आपका इस पूरे डीटेल के लिए